नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel knowledge पंडित पर। आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं science के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो चलिए शुरू करते हैं। इंसुलिन का उत्पादन किया जाता है तो आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस की बीटा कोशिकाओं के द्वारा। कौन सा पादप हार्मोन मुख्यतः फल परिपक्वता के लिए उत्तरदायी है? तो यहाँ पर एथिलीन हार्मोन सही उत्तर हो जाएगा। मानव के किस भाग में पित्त का निर्माण होता है? तो यकृत में पित्त का निर्माण होता है। मानव मस्तिष्क में बुद्धि का केंद्र क्या है? तो मानव मस्तिष्क में बुद्धि का केंद्र सेरेब्रम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन सा है? तो प्रमस्तिष्क मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग है। मानव शरीर की किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहते हैं? तो पीयूष ग्रंथि या पिट्यूटरी ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, अश्रु स्रावित कौन सी ग्रंथि करती हैं? तो लैक्रिमल ग्रंथियां अश्रु स्रावित करती हैं। वृद्ध अवस्था में कौन लुप्त हो जाता है? तो थाइमस ग्रंथि वृद्ध अवस्था में लुप्त हो जाती है। मानव मस्तिष्क का कौन सा भाग निगरण मतलब निगलना और उल्टी करने को नियमन करता है, मतलब इसको ऑपरेट करता है? तो मेडुला ऑब्लोंगेटा इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अगर अग्नाशय में खराबी होती है तो इससे क्या होगा? तो अग्नाशय में खराबी होती होगी तो इससे इंसुलिन और ग्लूकेगॉन नहीं बनेंगे। पीयूष ग्रंथि अपने प्रेरक हार्मोनों की वजह से अन्य स्रावी ग्रंथियों की स्रावी सक्रियता को नियंत्रित करती है। कौन सी एक अंतःस्रावी ग्रंथि पीयूष ग्रंथि से स्वतंत्र काम करती है? तो पैराथायराइड ग्रंथि पर पीयूष ग्रंथि का कोई भी नियंत्रण नहीं होता है। माँ और शिशु के बीच गले लगना या चूसना किस हार्मोन मोचक को प्रेरित करता है? तो जब माँ और शिशु एक दूसरे के गले लगते हैं या जब शिशु माँ का दूध पीता है तो ऑक्सीटोसिन हार्मोन रिलीज होता है। अग्नाशय को पाचक रस के उत्पादन के लिए उत्तेजित करने वाला हार्मोन कौन है? तो सिक्रेटिन अग्नाशय को पाचक रस के उत्पादन के लिए उत्तेजित करने वाला हार्मोन है। कौन सा ग्रंथि दुग्ध निष्कासन हार्मोन ऑक्सीटोसिन का स्राव करती है? तो पीयूष ग्रंथि दुग्ध निष्कासन हार्मोन ऑक्सीटोसिन का निर्माण करती है, स्रावण करती है। गाय और भैंसों के थनों में दूध उतारने के लिए किस हार्मोन की सुई लगाई जाती है? तो ऑक्सीटोसिन हार्मोन की सुई लगाई जाती है गाय और भैंसों के थनों से दूध उतारने के लिए। थायराइड ग्रंथि से थायरॉक्सिन स्रावित करने के लिए उत्तेजित करने वाले अंतःस्रावी हार्मोन कौन से हैं? तो T S H, T H S इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। थायराइड ग्रंथि से थायरॉक्सिन स्रावित करने के लिए उत्तेजित करने वाला अंतःस्रावी हार्मोन। एस्ट्रोजन एक हार्मोन है, किसके द्वारा उत्पादित होता है? तो एस्ट्रोजन हार्मोन ग्राफिकन पुटियों के द्वारा स्रावित होता है। किसकी कमी से मनुष्य में मधुमेह होता है? तो इंसुलिन की कमी से मनुष्य में मधुमेह होता है। डहेलिया की जड़ों से क्या प्राप्त होता है? तो इंसुलिन डहेलिया की जड़ों से प्राप्त होता है। अग्नाशय में स्थित ऊतकों का समूह क्या कहलाता है? तो लैंगरहैंस की दीपिका अग्नाशय में स्थित ऊतकों का समूह है। पित्त वर्णक किस प्रकार से बनते हैं? तो हीमोग्लोबिन के विघटन से पित्त वर्णक बनते हैं। रुधिर प्लाज्मा की अधिकांश प्रोटीन का कौन रुधिर प्लाज्मा की अधिकांश प्रोटीन का संश्लेषण कहां पर होता है? तो यकृत कोशिकाओं में होता है। कैरोटीन से विटामिन का संश्लेषण कौन करता है? तो यकृत कोशिकाएं कैरोटीन से विटामिन ए का संश्लेषण करती हैं। भोजन के पाचन की प्रक्रिया कहाँ प्राप्त होती है? तो भो, भोजन के पाचन की क्रिया प्रारंभ होती है मुख से। किसके कारण लार लसदार अर्थात श्लेष्मीय होती है? तो म्यूसिन के कारण लार लसदार अर्थात श्लेष्मीय होती है। भोजन का अवशोषण कहाँ पर होता है? तो छोटी आंत में भोजन का अवशोषण होता है। कार्बोहाइड्रेट के पाचन को पूरा करने हेतु आंत्रीय रस से कौन से एंजाइम पाए जाते हैं? तो कार्बोहाइड्रेट के पाचन को पूरा करने हेतु आंत्रीय रस में माल्टोज, सुक्रोज और लैक्टोज पाए जाते हैं। आहारनाल के किस भाग में जल का अवशोषण सबसे अधिक होता है? तो बड़ी आंत में जल का अवशोषण सबसे अधिक होता है। विघटनकारी सहजीवी जीवाणु कहाँ पर होते हैं? तो बड़ी आंत में विघटनकारी सहजीवी जीवाणु पाए जाते हैं। मानव शरीर में सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? तो, तो पिट्यूटरी ग्रंथि मानव शरीर में सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि है। मनुष्य के शरीर की कौन सी ग्रंथि वाहिनी विहीन है? तो अंतःस्रावी ग्रंथियां मनुष्य के शरीर में वाहिनी विहीन है। श्वसन गुणांक का मान एक किसमें होता है? तो श्वसन गुणांक का मान कार्बोहाइड्रेट में होता है। प्रकाश श्वसन की प्रकाश श्वसन किन पादपों का विशेष गुण होता है? तो सी थ्री पादपों का विशेष गुण होता है प्रकाशीय श्वसन। ऊर्जा की मुद्रा क्या है? तो ऊर्जा की यूनिट है एटीपी। ऑक्सिन की खोज किसने की थी? तो ऑक्सिन हार्मोन की खोज वेंट ने जई में की थी। राइट आंसर हो जाएगा। कौन सा हार्मोन शीर्षस्थ प्रभावित को समाप्त करता है? तो ऑक्सिन हार्मोन शीर्षस्थ प्रभावित को समाप्त करता है। वर्धी प्रजनन में कलनों में शीघ्र जड़ें उत्पन्न करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो वर्धी प्रजनन में कलमों में शीघ्र जड़ें उत्पन्न करने के लिए इंडोल ब्यूटेरिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। मनुष्य की मांसपेशियों में किस प्रकार का श्वसन होता है? तो अनॉक्सी श्वसन मनुष्य की मांसपेशियों में होता है। जलीय कशेरुकी में प्रमुख श्वसनांग कौन से हैं? तो जलीय कशेरुकियों में प्रमुख श्वसनांग क्लोम है। दैनिक श्वसन क्रिया मस्तिष्क के किस भाग द्वारा नियंत्रित होती है? तो मेडुला ऑब्लोंगेटा के द्वारा दैनिक श्वसन क्रिया नियंत्रित होती है। फेफड़ों के ऊपर का आवरण किसका बना होता है? तो प्यूरल कला का फेफड़ों के ऊपर का आवरण बना होता है। श्वसन के दौरान बाहर निकाली गई वायु में CO2 की मात्रा कितने प्रतिशत होती है? तो श्वसन के दौरान बाहर निकाली गई वायु में CO2 की मात्रा चार प्रतिशत होती है। सर्वाधिक CO2 का परिवहन किस रूप में होता है? तो कार्बोहाइड्रेट के रूप में, बाइकार्बोनेट के रूप में सर्वाधिक CO2 का परिवहन होता है। समुद्री तट पर रहने वाला व्यक्ति यदि ऊंचे पहाड़ों पर रहने लगे तो उसके रक्त में किसकी मात्रा बढ़ जाएगी? तो लाल रुधिर कणिकाओं की संख्या एवं हीमोग्लोबिन की मात्रा बढ़ जाएगी। सामान्य व्यक्ति में हीमोग्लोबिन की औसत मात्रा कितनी होती है? तो 15 ग्राम प्रति 100 मिलीलीटर होती है।
ग्लाइकोलाइसिस की प्रक्रिया कहाँ पर संपन्न होती है? तो साइटोप्लाज्म में ग्लाइकोलाइसिस की प्रक्रिया संपन्न होती है। ग्लाइकोलाइसिस के दौरान ग्लूकोज के एक अणु में पायरुविक अम्ल के कितने अणु बनते हैं? तो ग्लाइकोलाइसिस के दौरान ग्लूकोज के एक अणु में पायरुविक अम्ल के दो अणु बनते हैं। क्रेब्स चक्र में ग्लूकोज के एक अणु से कितने एटीपी के अणुओं का निर्माण होता है? तो क्रेब्स चक्र में ग्लूकोज के एक अणु से 24 एटीपी अणुओं का निर्माण होता है। ग्लाइकोलाइसिस एक क्रेब्स चक्र में निर्मित सभी NADH और FADH2, NADH2 और FADH2 के अणु कहाँ ऑक्सीकृत होते हैं? तो इलेक्ट्रॉन अभिगमन तंत्र में ये सभी ऑक्सीकृत होते हैं। श्वसन क्रिया में इलेक्ट्रॉन अभिगमनी तंत्र कहाँ स्थित होता है? तो श्वसन प्रक्रिया में इलेक्ट्रॉन अभिगमनीय तंत्र माइटोकॉन्ड्रिया की क्रिस्टी में स्थित होता है। इलेक्ट्रॉन अभिगमन तंत्र का निर्माण किसके द्वारा होता है? तो यह कोएंजाइम्स के द्वारा होता है। ऑक्सिन का सर्वप्रमुख काम क्या है? तो कशेरु कोशिकाओं की लंबाई में वृद्धि करना ऑक्सिन हार्मोन का प्रमुख काम है। ऑक्सिन को पौधों से सर्वप्रथम इंडोल एसिटिक के रूप में किसने अलग किया था? तो साल्कोवस्की ने ऑक्सिन को पौधों से सर्वप्रथम इंडोल एसिटिक एसिड के रूप में अलग किया था। कौन से हार्मोन फल, फूल एवं पत्तियों आदि के असामयिक रूप से पौधों से गिरने पर नियंत्रण करते हैं? तो ऑक्सिन हार्मोन इन सभी का असामयिक रूप से पौधों से गिरने पर नियंत्रण करता है। आलू आदि के पौधों में सुप्त कलिकाओं को सुप्तावस्था में ही बनाए रखने के लिए किस हार्मोन का प्रयोग करते हैं? तो ऑक्सिन हार्मोन का प्रयोग करते हैं। जीर्णता को विलंबित किसने किया था? तो जीर्णता को विलंबित करता है साइटोकाइनिन। श्वसन में कोशिकीय ईंधन की संज्ञा किसे प्रदान की गई है? तो ग्लूकोज को कोशिकीय ईंधन की संज्ञा प्रदान की गई है। श्वसन क्रिया के उपरांत ग्लूकोज के एक अणु में पूर्ण ऑक्सीकरण से कितने अणु CO2 के बनते हैं? तो छह अणु CO2 के बनते हैं। ग्लूकोज के एक अणु के ऑक्सीकरण से कितनी ऊर्जा मिलती है? तो छह सौ छियासी किलो कैलोरी ऊर्जा मिलती है। अनॉक्सी श्वसन में ग्लूकोज का एक अणु कितनी ऊर्जा मुक्त करता है? तो छप्पन किलो कैलोरी ऊर्जा मुक्त करता है। किण्वन की क्रिया किस उपकरण द्वारा मापते हैं? तो कून्स नली के द्वारा मापते हैं। सांस द्वारा बाहर निकाली गई वायु में ऑक्सीजन की कितनी प्रतिशत मात्रा होती है? तो सत्रह प्रतिशत मात्रा होती है। फेफड़ों में अशुद्ध रक्त कहाँ आता है? तो दाएं निलय में आता है, दाएं निलय से आता है। अवायवी श्वसन में ग्लूकोज का विघटन किसमें होता है? तो लैक्टिक अम्ल में होता है। स्वर यंत्र की दीवारों में कितनी उपास्थियों का कंकाल होता है? तो नौ उपास्थियों का कंकाल होता है। श्वसन नली की शाखाओं को क्या कहते हैं? तो ब्रोंकाई कहते हैं। श्वसन नली को और किस नाम से जाना जाता है? तो ट्रैकिया नाम से जाना जाता है। मानव एक मिनट में लगभग कितनी बार सांस लेता है? तो बारह से पंद्रह बार सांस लेता है। शिशु प्रति मिनट लगभग कितनी बार सांस लेता है? तो चवालीस बार सांस लेता है। ऑक्सीजन से हीमोग्लोबिन संयोजित होकर किस अस्थायी यौगिक का निर्माण करती है? तो ऑक्सी हीमोग्लोबिन का निर्माण करती है। हीमोग्लोबिन का रंग कैसा होता है? तो बैंगनी रंग का होता है। ऑक्सी हीमोग्लोबिन किस रंग का होता है? तो यह लाल रंग का होता है। दोस्तों, पोषक तत्व और विटामिन्स आपको नेक्स्ट क्लास में पढ़ाए जाएंगे। वीडियो अच्छा लगा लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, सपोर्ट करें हमारा। आप अपने दोस्तों के साथ ज़रूर इस वीडियो को शेयर करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।